जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो आप सभी को बता देते हैं कि jharkhand polytechnic 2024 का जो रिजल्ट है वो फाइनली आ चुका है। तो आप लोग के द्वारा सबसे ज़्यादा कमेंट किया गया है कि सर हम लोग अपना रिजल्ट कैसे चेक करें। तो इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताने वाले हैं कि आप लोग अपने ही मोबाइल या लैपटॉप से अपना रिजल्ट कैसे चेक कर पाएंगे। इसके साथ साथ आप लोग ये कैसे जानेंगे कि कितना नंबर पर कौन सा पॉलिटेक्निक जो कॉलेज है वो मिलेगा। तो अगर आप लोग भी jharkhand polytechnic 2024 के स्टूडेंट हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखने का प्रयास कीजिएगा ताकि आप सभी को मालूम चल सके कि रिजल्ट कैसे चेक होगा और आखिर कितना नंबर पे कौन सा सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेज मिलेगा। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर लिखा गया है polytechnic entrance competitive examination 2024 result, यानी यह jharkhand polytechnic 2024 जो रिजल्ट है उसका pdf है। और अब की बार जो आप लोग का रिजल्ट है और हर, और हर एक बार pdf के रूप में ही जारी किया जाता है। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप सभी लोग आप सभी की अपने youtube channel diploma classes पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी के पास जाते रहे। और जैसा कि आप सभी को मालूम ही होगा कि आप सभी की अपनी youtube channel diploma classes के माध्यम से jharkhand polytechnic से संबंधित जितने सारे अपडेट होते हैं सबसे पहले और सटीक रूप से दिए जाते हैं। तो देखिए, जिनका प्रथम रैंक है उनका नाम क्या है, उनका नाम आप लोग यहाँ पर जूम करके देख सकते हैं, प्रणय दीपक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर उनका नेम देख, देख सकते हैं, ठीक है। इनका रैंक कितना आया हुआ है तो आप लोग यहाँ पर देखिए, देखिए इनका जो रैंक है वो सी एम एल में वन रैंक आया हुआ है। और इनका जो नंबर है आखिर कितना है तो एक सौ सैंतीस पॉइंट आठ इनका नंबर आया हुआ है। इनका फिजिक्स में कितना नंबर है, केमिस्ट्री में कितना है और मैथ में कितना है। तो ये है प्रथम रैंक वाले स्टूडेंट का रिजल्ट। अब चलिए आप सभी को बता दें कि टोटली ये स्टूडेंट आखिर कितना एग्जाम दिए थे। तो आप लोग देख सकते हैं टोटली ये स्टूडेंट चालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस एग्जाम दिए थे। तो आखिर आप लोग के मन में एक सवाल उठेगा कि सर आखिर कितना रैंक पर या कितना नंबर पे कौन सा पॉलिटेक्निक कॉलेज मिलेगा। तो चलिए आपको पिछले साल के कट ऑफ के अनुसार आप सभी को बता देते हैं कि कितने रैंक पे कौन सा पॉलिटेक्निक कॉलेज आप सभी को मिलने वाला है।
तो देखिए वाला है।
आप सभी को नंबर को नहीं देखना है, आप सभी को सी एम एल रैंक देखना है। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे यह कट ऑफ का pdf है। और जिनको भी कट ऑफ का pdf चाहिए हुआ तो आप सभी लोग Instagram पे मैसेज कीजिएगा। इंस्टाग्राम आईडी है diploma classes वन, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अगर आप लोग वहां पर मैसेज करते हैं तो इस pdf को आप सभी के पास शेयर कर देंगे, जिसके माध्यम से आप सभी को मालूम चल जाएगा कि सी एम एल rank के अकॉर्डिंग आपको कौन से पॉलिटेक्निक कॉलेज में कौन सा ब्रांच मिलेगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जिसका रैंक वन होगा उसको गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज रांची मिलेगा, अगर चॉइस फिलिंग में ऐड करेगा तो। वही हम बात कर ले जिसका सबसे ज़्यादा रैंक होगा उसको कौन सा पॉलिटेक्निक कॉलेज मिलेगा। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इस स्टूडेंट का रैंक है बत्तीस हज़ार एक सौ नवासी। तो इसको आप लोग देख सकते हैं गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक सिमडेगा मिला हुआ है। उसके ऊपर है बत्तीस हज़ार एक सौ इक्कीस रैंक। तो देखिए इसको कौन सा पॉलिटेक्निक कॉलेज मिला गया है, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक साहिबगंज मिला हुआ है। तो अगर आप लोग को इस pdf को लेना होगा तो आप सभी लोग Instagram par message जरूर कीजिएगा।